चलिए आज शुरू करते हैं शिक्षक भर्ती परीक्षा, ठीक है, 2022 की तैयारी। अभी से जुड़ जाइए, ये सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है आज की वीडियो, ठीक है। वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, ओके। आइए देखते हैं इसके पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिए। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड यहाँ पे कि वर्णमाला कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ये बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही हुए, ठीक है। अगर अभी से आप तैयारी करेंगे शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए तो बहुत ही सही होगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है वर्णमाला कहते हैं, तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी होगा, ठीक है। वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं, ओके। अगला प्रश्न है निम्न में से नासिक व्यंजन कौन सा है? चलिए बताइए फ्रेंड, चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट आंसर दीजिए। निम्न में से नासिक व्यंजन कौन सा है? तो यहाँ पे option B is the right option होगा, ओके। नासिक व्यंजन यानी जो नाक से निकालते हैं, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन है, शिक्षक विद्यार्थी को हिंदी पढ़ाते हैं, वाक्य में क्रिया के किस रूप का प्रयोग हुआ है? क्वेश्चन नंबर तीन, देखिए आप नोटबुक ले लीजिए, ठीक है, और नोट भी करते रहिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, द्विकर्मक क्रिया। शिक्षक विद्यार्थी को हिंदी पढ़ाते हैं, वाक्य में कौन सी क्रिया है? द्विकर्मक क्रिया, ठीक है। तो ऑप्शन डी से राइट ऑप्शन होगा। इसके अलावा किसी को आंसर मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है, कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। चलिए अगला क्वेश्चन है, नमक राम शब्द है। क्वेश्चन नंबर फोर, चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट जवाब दीजिए फ्रेंड। नमक राम शब्द है, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, संकर शब्द। चलिए अगला प्रश्न है, बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा, पंक्तियों किसके द्वारा रचित है? देखिए हम काफी स्लो पढ़ाएंगे जिससे आप समझ सकें, ठीक है। वैकेंसी आने वाली है टीचर की, तैयारी अभी से करिए फ्रेंड। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी Tulsidas is the right option होगा। हिंदी की टॉपिक चल रही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, अर्थ के आधार शब्दों के कितने भेद हैं? चलिए इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो। अर्थ के आधार पर शब्दों के कितने भेद हैं? चार, दो, पाँच या फिर तीन। चलिए इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए फटाफट। चलिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पे कि अनुज शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए आप किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे? क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम ऑप्शन सी यानी अप्रत्यय का, ठीक है, अनु शब्द को हम स्त्रीवाचक बनाने के लिए अ शब्द का यूज करेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, नारीश्वर में संधि है। क्वेश्चन नंबर आठ, चार ऑप्शन है फ्रेंड। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, दीर्घ संधि है। नारीश्वर में कौन सी संधि हो गई आपके? दीर्घ संधि। ओके, चलिए समझ में आ रहा है। चलिए अगला प्रश्न है, दस मुख में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर नौ, दस मुख में कौन सा समास है? राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, बहुव्रीहि समास इसे राइट ऑप्शन होगा, ठीक है, तो ऑप्शन बी इसे राइट ऑप्शन। चलिए अगला प्रश्न है, पाषाण पर्यायवाची शब्द किसका है? क्वेश्चन नंबर दस, चलिए बताइए फ्रेंड। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी पत्थर इसे राइट ऑप्शन होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरंग का विलोम शब्द, अंतरंग का विलोम शब्द बताइए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, बहिरंग होगा। चलिए अगला प्रश्न है, उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, वाक्य है, कौन सा वाक्य है? ठीक है, चार ऑप्शन आपके सामने है। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है, ठीक है, इसमें क्या है कि सरल वाक्य होगा। उसने कहा कि मैं घर जाऊंगा, कौन सा वाक्य है? सरल वाक्य, ठीक है, तो option A is right option होगा यहाँ पे। चलिए अगला प्रश्न है, किस वाक्य में अपादान कारक है? ठीक है, अपादान कारक है। क्वेश्चन नंबर तेरह फ्रेंड, देखिए अब यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी हिमालय से गंगा निकलती है, इसमें क्या है? अपादान कारक है। ओके, तो option C is right option होगा। चलिए अगला प्रश्न है, प्रेमचंद्र की रचना है। क्वेश्चन नंबर चौदह, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी Mangal Sutra is right option होगा, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, सजना है मुझे सजना के लिए में अलंकार है, कौन सा अलंकार है? ठीक है, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, यमक अलंकार। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट है, यमक अलंकार होगा। चलिए सुनेश क्वेश्चन है, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है? लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा है?
राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, अक। ओके, तो option D is right option होगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, हम दीवानों की क्या हस्ती, आज यहाँ कल वहाँ चले, किसकी पंक्तियाँ हैं? क्वेश्चन नंबर सत्रह, नरेंद्र शर्मा, हरिवंश राय बच्चन, बालकृष्ण शर्मा, भगवती चरण वर्मा। चलिए बताइए फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, Bhagwati Charan Verma is right option होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अन्या से अनन्या किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। जी हाँ, राइट ऑप्शन होगा option D, Prabha Khetan is right option होगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, ठीक है, उत्प्रेक्षा अलंकार। क्यों? फूले का सकल मई छाई, जानू वर्षा ऋतु प्रकट बुढ़ाई, कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, अमीय हलाहल मद भरे स्यात श्याम रत्नार, जियत मरत झुकी झुकी परत जेही चितवत एक बार, किस कवि द्वारा लिखी काव्य पंक्तियाँ हैं? क्वेश्चन नंबर बीस। सो राइट ऑप्शन होगा option C, Rasleen is right option. Okay, चलिए अगला प्रश्न है, व्यंजन के कितने प्रकार होते हैं? चलिए बताइए, व्यंजन के कितने प्रकार होते हैं? क्वेश्चन नंबर वन। चलिए हिंदी का ये प्रैक्टिस सेट है फ्रेंड, वेरी इंपॉर्टेंट है आपके शिक्षक भर्ती के लिए, ध्यान दीजिएगा। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, ठीक है, तीन। इसके अलावा किसी को आंसर मालूम होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। और कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं ये भी बताइए फटाफट। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रकंपित व्यंजन कौन सा है? Question number two, question number two, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, रा, प्रकंपित व्यंजन है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संज्ञा शब्द का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ पे देखिए संज्ञा शब्द बताना आपको, ठीक है, तो चार ऑप्शन आपके सामने है, थोड़ा दिमाग लगाइए फ्रेंड, कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से। ओके, जी हाँ, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी भूगोल, क्या संज्ञा शब्द है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, कवि शब्द का स्त्रीलिंग रूप है, किसको मालूम है?
क्वेश्चन नंबर फोर, सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी कवित्री होगा, ठीक है। कवि शब्द का स्त्री रूप कवित्री। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे शुद्धि अशुद्धि के बारे में, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, इसमें कौन सा कारक है? देखिए यहाँ पे कारक बताना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, कारक समझ रहे हैं ना आप लोग? सो राइट ऑप्शन होगा यहाँ पे ऑप्शन डी, ठीक है, अधिकरण कारक। Option D is the right option होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राम भोजन करके सोने गया में क्रिया किस रूप में प्रयुक्त हुई है? देखिए यहाँ पे राम भोजन करके सोने गया में क्रिया किस रूप में प्रयुक्त हुई है, ये पूछ रहा क्वेश्चन में, ओके। तो इस आधार से इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी होगा, ठीक है, पूर्वकालिक क्रिया। Option D is the right option होगा, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? Question number seven, two three four five. चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी चार प्रकार के होते हैं अव्यय। अगला प्रश्न है आपके सामने कि लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? ध्यान दीजिएगा, लेखक शब्द के अंत में, ठीक है, कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, अक। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, जब दो या दो से अधिक पद मिलकर एक नवीन शब्द की रचना करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ, चलिए सोचिए समझिए, इसका आंसर दीजिए फटाफट। जी हाँ, राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, ठीक है, समास। Option B is the right option. So next question है यहाँ पे, शोभित कर नवनीत लिए घुट रुवन चलत रेणु तनमंडित मुख दधि लेप किए, उपयुक्त पंक्तियों में रस है। यानी यहाँ पे आपको क्या बताना है? आपको रस बताना, ठीक है, कौन सा रस है? क्वेश्चन नंबर टेन, देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, वत्सल रस होगा। क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, दोहा तथा रोला से मिलकर बने छंद को कहते हैं, यानी दोहा और रोला से मिलकर बने छंद को क्या कहते हैं? ठीक है, तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी कुंडलियां। देखिए भैया, दोहा तथा रोला से मिलकर बने छंद को कुंडलियां कहते हैं। ओके, तो option D, sorry option C is right option होगा। चलिए अगला प्रश्न है, अष्टछाप का श्रेष्ठ कवि कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी तुलसीदास। ठीक है, अष्टछाप का श्रेष्ठ कवि कौन है? तुलसीदास। भैया कहीं भी आएगा आप तुलसीदास फट से इसका राइट आंसर होगा, आप वहां पे टिक लगा दीजिएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, पार्थिव के लिए सही विकल्प चुनिए। देखिए कई बार क्वेश्चन रिपीट हुआ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 कई बार रिपीट हुआ, आपके पीसीएस एग्जाम में भी पूछा गया है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी जिसका संबंध पृथ्वी से हो। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, मुहावरा किस भाषा का शब्द है? समझ रहे हैं कभी, मुहावरा किस भाषा का शब्द है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी अरबी। तो भैया मुहावरा किस भाषा का शब्द है? अरबी is the right option होगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, रामचरितमानस किस भाषा शैली में लिखा गया है? कितने लोगों का इसका आंसर मालूम है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है फ्रेंड। रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया, ठीक है, यह आपके 2 से 3 बार पीसीएस एग्जाम में पूछा जा चुका है। ठीक, तो शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। रामचरितमानस किस भाषा शैली में लिखा गया है? जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए टी के अवधी भाषा में, वेरी इंपॉर्टेंट है अवधी भाषा में। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, हे राम तुम कहाँ हो वाक्य में कौन सा कारक है? ठीक है, इस वाक्य में कारक पूछ रहा है, यानी ये चार ऑप्शन जो है इसमें बताना आपको कौन सा कारक है। Option A B C D, चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा राइट ऑप्शन होगा? थोड़ा दिमाग लगाइए फ्रेंड, दौड़ाइए अपने दिमाग से, सोचिए। जी हाँ चलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी संबोधन। हे राम तुम कहाँ हो, इस वाक्य में कौन सा कारक है? संबोधन है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, बुढ़ापा शब्द, बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है? क्वेश्चन नंबर 17, देखिए जाति, भाव, व्यक्ति, ये ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह, देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी भाववाचक संज्ञा है। बुढ़ापा शब्द में कौन सी संज्ञा है आपके? भाववाचक, ठीक है भैया, वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन है, उपकुल में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह वेरी इंपॉर्टेंट है, उपकुल में कौन सा समास है? देखिए यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी अव्ययी भाव समास। उपकुल में कौन सा समास हो गया? अव्ययी भाव समास। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, वे शब्द जो धातु या शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर उन्नीस, समझ में आ रही है मेरी बात? जी हाँ, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी प्रत्यय इज राइट ऑप्शन होगा, ठीक है, उन्नीस का ऑप्शन डी सही होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भेजे मन भावन के उधो के आवन की सुधि, ब्रज गौनी में पावन जबे लगी, इस पंक्ति के रचनाकार कौन हैं? क्वेश्चन नंबर बीस वेरी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ फ्रेंड, देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, Jagannath Das Ratnakar, very important question है। ओके सो फ्रेंड, ये थे आपके 2022 मिशन 2022 शिक्षक भर्ती के लिए हिंदी का सेट, ठीक है। इसके अलावा सभी टॉपिक के क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व कराएंगे आप लोगों को, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और वीडियो को दो से तीन बार जरूर देखिएगा, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।